Hello दोस्तों, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ इंट्राडे टिप्स एंड रिकमेंडेशन के साथ दोस्तों आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों डेली बेसिस के तरह आज भी दो बेहतरीन स्टॉक लेकर आया हूं जो कल इंट्राडे मार्केट में आपको जोरदार परफॉर्मेंस देने वाले हैं। ये दोनों ही स्टॉक दोस्तों प्रॉपर टेक्निकल एनालिसिस के रूप में अपडेट किया जा रहा है, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए नॉलेजेबल और एक एजुकेशन पर्पज से भी होने वाला है। तो सबसे पहले हम बाजार को दिखा देते हैं। तो बाजार आज भी आधे परसेंट की गिरावट के साथ 17,770 रुपये पर क्लोज हुआ। यहीं पर 16 स्टॉक ऐसे थे जो पॉजिटिव थे और उन 34 स्टॉक हमें नेगेटिव देखने को मिले, जिसमें से आप टॉप गेनर की लिस्ट देख सकते हैं, साथ में आप टॉप लूजर की लिस्ट भी देखकर चल सकते हैं। तो इन्हीं में से दो बेहतरीन स्टॉक है जो कल हमें इंट्राडे मार्केट में जोरदार परफॉर्मेंस देने वाले हैं। तो जो हमारा फर्स्ट स्टॉक है अब हम उसको देख लेते हैं। तो दोस्तों हमारा जो फर्स्ट स्टॉक है उसका नाम है टाइटन। टाइटन की अगर मैं बात करता हूँ तो 2% की तेजी के साथ स्टॉक 2519 रुपये 75 पैसे पर क्लोज हुआ। प्रीवियस क्लोज था 2468 रुपये 50 पैसे, ओपन होता है 2480, हाई लगाता है 2523 रुपये 95 पैसे और लो लगाता है दोस्तों 2476 रुपये 15 पैसे। 18,56,000 क्वांटिटी का हमें वॉल्यूम भी देखने को मिल रहा है जो कि बहुत ही शानदार है। अब इसके टेक्निकल चार्ट पे चलते हैं, क्या मोमेंटम मिलता है ये देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों टाइटन का चार्ट ओपन हो चुका है और 15 मिनट का कैंडल चार्ट लगाया है। तो टाइटन की अगर मैं बात करता हूं तो देखिए टाइटन काफ़ी दिन तक दोस्तों क्या करते रहा, इस रेंज में अपना परफॉर्मेंस हमें दिखाते रहा, जो था 2450 रुपये से लेके 2475 तक का, ठीक है। Rejection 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 rejection, ठीक है। उसके साथ ही आप यहाँ पर देख सकते हैं सपोर्ट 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 हमें इस प्रकार से देखने को मिल रहा है सपोर्ट। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं 1 2 3 4 5, 5 दिन दोस्तों स्टॉक इसी रेंज में घूमते रहा। तो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि इसने इस रेंज को आज की डेट में ब्रेकआउट दिया और ब्रेकआउट देने के साथ ही वो 2500 की रेंज में चले गया, 2500 से 2525 तक की, ठीक है। तो ये रेंज में, मतलब ये रेंज से उसने ब्रेकआउट दिया तो दूसरी रेंज में चले गया। अब क्या यहाँ से दूसरी रेंज बनना चालू होगी, ठीक है। क्या 1 2 दिन 4 दिन इसी रेंज में वो घूमता रहेगा? ये एक बड़ा सा दोस्तों प्रश्न सामने आ जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। देखिए यहाँ पर एक अच्छा ब्रेकआउट मिला ना तो स्टॉक ऊपर गया, फिर समय देते देते वो ऊपर जा रहा था, मतलब ये एक अच्छा कंटेंट हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ से एक अच्छा ब्रेकआउट मिलता है तो हम अच्छे से पोजीशन बनाएंगे, अदरवाइज नहीं मिलता है तो ये एक्सपेक्टेशन करके रखिए कि ब्रेकडाउन मिलेगा। 2500 का अगर ब्रेकडाउन मिलता है तो शॉर्ट कर दीजिए, कहाँ तक के लिए, लगभग 2475 से 2450 तक के लिए। आप यहाँ पर दोनों प्रकार से ट्रेडिंग कर सकते हो, लेकिन मेरा जहाँ तक मानना है कि जिस प्रकार से स्टॉक ऊपर ऊपर गया, ठीक है, वो यहाँ पर ब्रेकआउट ही देगा, ठीक है, क्योंकि आज भी मार्केट में प्रेशर था तो भी स्टॉक में एक अच्छी तेजी देखने को मिली, ठीक है। अगर ऑलरेडी प्रेशर होता तो स्टॉक दोस्तों यहीं पर घूमता नीचे, लेकिन ये यहाँ ऊपर घूम रहा था, तो ये हमारे लिए बहुत बढ़िया पॉइंट देखने को मिल रहा है। इस हिसाब से हम स्टॉक को बाय करेंगे तो क्या है लेवल वो आपको अपडेट कर देते हैं।
तो दोस्तों प्रॉपर तरीके से लेवल्स को नोट करेगा। कल की डेट में अगर ये स्टॉक हमें 2530 पर मिलता है तो यहाँ से बाय करेंगे। टारगेट की मैं बात करता हूँ 2550 का लेंगे, जो कि होगा 20 पॉइंट का। इस 20 पॉइंट के टारगेट में हमें काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो जाएगा। अब एक और अपडेट पॉइंट करना चाहूँगा दोस्तों, ये है हमारा profit guru F&O call का टेलीग्राम चैनल, जहाँ पर डेली बेसिस पे से बेहतरीन ऑप्शन के कॉल देते हैं। आज भी हमने पुट बाय करवाया 3600 का, ठीक है, जिसमें दनादन करके हमारे टारगेट जो थे वो डन हुए। 125 का लॉट है, आराम से हमने 5 पॉइंट का टारगेट लिया, 750 का प्रॉफिट निकला। यहाँ पर आप देख सकते हैं टारगेट भी दन दनादन करके डन हुआ। तो यहाँ पर दोस्तों स्क्रीनशॉट भी शेयर करते हैं कभी कभी बैंक निफ्टी निफ्टी के, इस प्रकार से निफ्टी बैंक निफ्टी के लेवल्स भी देते हैं, स्टॉक ऑप्शन की भी देते हैं, जहाँ पर आप पैसा भी कमा सके और दोस्तों आप नॉलेज भी ले सके, ठीक है। तो बहुत बढ़िया हमारा ये टेलीग्राम चैनल आप लोगों को देखने को मिलता है, क्योंकि हमारी टीम बहुत मेहनत से काम करती है दोस्तों। कुछ चीज़ें श्योर होती है तभी वो यहाँ पर डालती है, अदरवाइज़ वो नहीं डालती है, ठीक है। और बहुत सारी चीज़ें अपडेट के रूप में भी आप लोगों को बता दिया जाता है कि इस प्रकार से बैंक निफ्टी का मोमेंटम होने वाला है। तो इस चीज़ से ट्रेडर्स को काफ़ी अच्छा कॉन्फिडेंस मिल जाता है और वो अच्छी तरीके से ट्रेडिंग कर पाता है। तो आप हमारे इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब दोस्तों इसके एसएल की अगर मैं बात करता हूँ, 2530 से बाय कर रहे हैं तो 2520 का एसएल लेके चलेंगे, ठीक है। इस हिसाब से हम टाइटन को बाय करेंगे। अब चलते हैं हमारे सेकंड स्टॉक के ऊपर। दोस्तों हमारा सेकंड स्टॉक है यूपीएल का। यूपीएल की अगर मैं बात करता हूं तो आधे परसेंट से ज़्यादा की तेजी के साथ स्टॉक 732 रुपये 80 पैसे पर क्लोज हुआ। प्रीवियस क्लोज था 726 रुपये 90 पैसे, ओपन होता है 730, हाई लगाता 736 रुपये 40 पैसे और लो लगाता 725 रुपये के आसपास। यहीं पर मैं वॉल्यूम की बात करता हूं तो 12,65,376 क्वांटिटी का हमें वॉल्यूम भी देखने को मिला। काफ़ी जोरदार परफॉर्मेंस किया यूपीएल ने आज की डेट में। अब इसके टेक्निकल चार्ट पे चलते हैं, क्या मोमेंटम मिलता है ये देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यूपीएल का चार्ट ओपन किया है और 15 मिनट का कैंडल चार्ट लगाया है। अब यूपीएल को देखो, यूपीएल दोस्तों चालू होता है यहाँ से, ठीक है, ये 700 रुपये का लेवल है। हर दिन दोस्तों ऊपर ही ऊपर जाता है, आप देख सकते हैं हर दिन, ठीक है, हर दिन ऊपर ऊपर जाते जाते आज की डेट में वो क्या करता है, 725 रुपये के लेवल को अच्छी तरीके से ब्रेकआउट दे देता है, जो हमें चाहिए था, जो काफ़ी दिन से दोस्तों ब्रेकआउट नहीं दे पा रहा था, ठीक है, और आज की डेट में दे दिया। टाइटन में भी यही हुआ और यूपीएल में भी हमें यही देखने को मिल रहा है। एक अच्छा खासा मोमेंटम हमें देखने को मिल रहा है। अब ब्रेकआउट मिला है मतलब कंफर्टेबल जोन में स्टॉक आ चुका है, ठीक है, कंफर्टेबल जोन में आ गया ना, तो एक अच्छी तरीके से हम एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं कि स्टॉक में वॉल्यूम आएगा, और वो हुआ भी। ब्रेकआउट दिया, ठीक है, ऊपर गया। अब एक बार से ब्रेकआउट देके ऊपर गया तो प्रॉफिट बुकिंग आना कंफर्म था। जिन्होंने पोजीशन होल्ड करी होगी उन्होंने तो प्रॉफिट बुक किया होगा, जिसके कारण स्टॉक नीचे आया। फिर से 725 रुपए के लेवल को सपोर्ट में लिया, सपोर्ट लेने के बाद फिर ऊपर गया, ठीक है, और यहीं पर वो दोस्तों क्या हो गया, क्लोज हो गया। तो ऊपर गया ना, मतलब यहाँ पर एक अच्छा खासा वॉल्यूम आया और लास्ट में वो वॉल्यूम दोस्तों पूरा निकल गया, मतलब प्रॉफिट बुकिंग फिर से हो गई।
इसका डेली कैंडल अगर हम लगाएं तो डेली कैंडल में भी आपको मोमेंटम यही दिखेगा। ये देखिए, जब से इसने 700 रुपये के लेवल को सपोर्ट लिया है, एक अच्छी तरीके से वो ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो इसी हिसाब से दोस्तों हम यूपीएल को भी बाय करके चलेंगे। तो क्या है इंपॉर्टेंट लेवल वो आप लोगों को हम बता देते हैं। तो दोस्तों प्रॉपर तरीके से लेवल्स को नोट करिएगा। अगर कल की डेट में यूपीएल अगर हमें मिलता है दोस्तों 735 रुपये पर, ठीक है, तो यहाँ से बाय करेंगे। टारगेट की अगर मैं बात करता हूँ तो लगभग लगभग 745 का लेके चलेंगे, ठीक है। ये हो गया 10 पॉइंट का टारगेट और लगभग 730 पॉइंट का हम यहाँ पर दोस्तों क्या लेके चलेंगे, एसएल लेके चलेंगे 730 का। तो इस हिसाब से हम यूपीएल में और टाइटन में पोजीशन बनाने वाले हैं। दोनों में हमने हमारा एनालिसिस प्रोवाइड कर दिया, हमारे टारगेट प्रोवाइड कर दिए। आप भी अपना टारगेट ढूंढिए, अपना एनालिसिस करिए, या आपके जो भी एडवाइजर या ब्रोकर है आप उनसे भी कंसल्ट जरूर करिए। और एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट बताना चाहूँगा दोस्तों, कभी कभी क्या होता है कि 25 पैसे से, 1 रुपये से, 2 रुपये से, 3 रुपये से, ऐसे ही 5 रुपये से, ठीक है, टारगेट मिस हो जाता है। टारगेट मिस होने के कारण स्टॉक रिवर्सल देके या तो नीचे कॉस्ट पर आ जाता है या कॉस्ट का नीचे जाके एसएल ट्रिगर कर जाता है, तो हमें काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है, ठीक है। इससे अच्छा खासा जो प्रॉफिट हमें दिख रहा होता है ना, वो हम मिस कर देते हैं, ठीक है। तो आपको 10 पॉइंट का प्रॉफिट टारगेट से पहले दिख रहा है, 5 पॉइंट का दिख रहा है, 8 पॉइंट का दिख रहा है, 7 पॉइंट का दिख रहा है, 15 पॉइंट का दिख रहा है, आप उसको बुक कर लो। अगर आप उसको बुक कर लोगे तो आपको कोई परेशानी बाद में नहीं होगी। इस ट्रिक को यूज़ करिए जो आपको आगे काफ़ी ज़्यादा फायदा देके जाएगी। अब हमारे इस वीडियो को फटाफट से लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो thank you दोस्तों।